नमस्कार शिक्षा मित्रों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। मैं आपको बता दूं कि जितने भी शिक्षा मित्र हैं उन्होंने आमरण अनशन की धमकी दी है दिल्ली के jantar mantar पे, और ये बहुत ही बेजोड़ और बहुत ही भयंकर भीड़ वहाँ पे जुटी हुई है। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि जितने भी शिक्षा मित्र हैं वो अपनी मांगों को लेकर के आज दिल्ली स्थित jantar mantar पर प्रदर्शन कर रहे हैं। jantar mantar पर भारी संख्या में शिक्षा मित्र मौजूद हैं। भीड़ को देखते हुए पुलिस बल प्रदर्शन स्थल पर तैनात कर दिया गया है। दिल्ली पुलिस की बहुत सारी जो टुकड़ियां हैं उनको वहां पे धरना स्थल पर तैनात कर दिया गया है, कोई अनहोनी ना घटने पाए। दस हजार रुपये मानदेय से असंतुष्ट शिक्षा मित्र का jantar mantar पर ग्यारह से लेकर के चौदह सितंबर तक यह धरना प्रदर्शन चलेगा। भारी संख्या में शिक्षा मित्र ट्रेनों और बसों से दिल्ली पहुंच रहे हैं। शिक्षा मित्रों ने अपने धरने को आमरण अनशन में बदलने की चेतावनी भी दी है, जो कि भाजपा की सरकार को, केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों के लिए बहुत ही बड़ा संकट खड़ा हो गया है। उन्होंने कहा है कि यदि सरकार ने उनकी मांगें नहीं मानी तो वे अनिश्चितकालीन अनशन में तब्दील करेंगे। दिल्ली पुलिस की ओर से शिक्षा मित्रों को धरने के लिए फिलहाल अभी तक चार दिन की अनुमति दी गई है, जो कि ग्यारह से लेकर के चौदह सितंबर तक है। धरने को सफल बनाने के लिए शिक्षा मित्र जो जितने भी संघ के नेता हैं वो जिलों से लेकर के गांव तक शिक्षा मित्रों से मुलाकात कर दिल्ली जाने का आह्वान किया है। शिक्षा मित्र वेलफेयर एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष जो जितेंद्र शाही के मुताबिक पचास हज़ार से ज़्यादा शिक्षा मित्र दिल्ली पहुंच गए हैं। गौरतलब है कि शिक्षा मित्रों का समायोजन 25 जुलाई को supreme court द्वारा रद्द कर दिया गया था। वहीं उन्हीं टीटी पास करने के बाद भर्ती में मौका देने की बात फैसले में कही गई थी, लेकिन शिक्षा मित्र लगातार इसका विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि केंद्र सरकार कानून में संशोधन कर उन्हें समायोजित कर सकती है। वहीं वे शिक्षक बनने तक समान कार्य और समान वेतन की मांग पर अड़े हैं। ये सारी उनकी मांगें हैं जिसको लेकर के वो अपना प्रदर्शन कर रहे हैं दिल्ली के jantar mantar पे, जो कि ग्यारह से लेकर के चौदह सितंबर तक चलेगा। और ये बहुत ही बड़ा प्रदर्शन है शिक्षा मित्रों के। इसके वजह से बहुत सारे जगह पे कल जाम भी लग गया था और इसकी वजह से दिल्ली में बहुत लोगों को परेशानी भी उठाना पड़ रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, इनकी मांगें जो हैं अपना पूरा करने के लिए ये शिक्षा मित्र इतना दूर से आए हैं तो इनकी अपनी मांगें ज़रूर रखनी चाहिए। जय हिंद, जय भारत। अगर हमारे चैनल में को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। कोई भी आपको नई जानकारी चाहिए या आपको न, पास नई जानकारी तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।